बारत मां वेपारी तरीके आवेली पर्देशी प्रजाए दिमे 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 राज्ये शासन संबढ़वानू शरू करूँ फ्रेंच, पोटुगीज, डच अने अंग्रेज प्रजा शर्वात मां वेपारी तरीके आवी अने ए बद्धा मां थी अंग्रेज प्रजा सोथी चल्ले फावी अने भारत ना शासक तरीके समगरभा भारत मां फेलावामां सफर दिवड़ी अंग्रेजों भारत जित्यू अने इमने व्यवस्थाना भाग रूपे किटलाक एवा भारतियों नी जरूर हती के जे इमने तिया कारकुन तरीके काम करे के नाना मुटा ओफिस ना काम संबाले अने ए आशेी थी एमने अंग्रेजी सिक्षण अपती शाडवो भारत नी अंदर शरू करे शरू आतमा कलकत्तामा पछी मुंबई मा और गुजरातमा सुरतमा और भरुच मा अंग्रेजी डबनी शाडवो शरू थे अने इनुपरिणा में आव्यू के अत्यार सुधी पाट शाड़ाओ, आश्रम शाड़ाओ, के घरमा भणता गुजराती बालको एक नवी दुन्यामा प्रवेश्या अंग्रेजी डबनी शाड़ामा तैयार थेला बालको त्यार पची शिक्षक बन्या, अने एमने पोतानुँ आजे ग्ण्यान छे, ए ग्ण्यान विस्तारवानू शरू कर्यो पहली वखत भारतीय समाजे व्यक्ति स्वातंत्र अथ्वा तो व्यक्तिनी पोतानी अंगत स्वातंत्र ता शूँछे ए अंग्येनु ग्ण्यान मेलव्यों आ अंग्रेजी डबनी शाड़ा अने जीवन शैली नो एक प्रभाव ए पड़यो के पहली वखत भारत नो जे उपेक्षी तवर्ग रहो हतो ए उपेक्षी तवर्गे एक नवा धर्मनु ग्ण्यान मेलव्यों अने धर्मान तर्नी प्रक्रिया शरू थै अत्यार सुधी जे परदेशी शासको आवया हता ए मुटे भागे भारत ने लुटी ने पाचा गया हता अथवा तो इह अगर भड़ी ने रहा हता परन्तु अंग्रेजो एवा शासक हता के जे मने सामानिय प्रजा थी अंतर जाड़वानू पसंद कर्यू परन्तु पुता एनो प्रारम था अने त्रीजी तरफ थी वर्तमान पत्रवे प्रजाने जोडवानू काम कर्यू आवा वातावरणनी अंदर गुजराती नवलकथाना पिता तरीके जेमने ओलखवामा आवे छे ए नंद शंकर तोज्या शंकर मैता एमनो उचेर था एमना पिता सूरतना जक खातामा काम करता हाता परिणा में नानपण थीज नंद शंकर मैताने शिक्षन अने पुस्तक विशेनू क्याक ने क्याक कोईक प्रकार नू ग्ण्यान प्राप्त था हुआतो नागर कुटुम मां जन्मया होआने कारणे मात्रू पक्षे थी पन किटलाक साहीत्यना गून प्राप्त थाया हाता बेट्रिक नी परिक्षा पसार करया पछी नंद शंकर मैता थोड़ोक वखत सूरत मां शिक्षक तरीके जोडाया अने त्यार पछी एबने सरकारी नोकरी लिदी अने एमां आसिस्टेंट पोलिटिकल एडवाईजर तरीके अने छेला वर्षों मां नंद शंकर मैता जारे सरकारी अधिकारी तरीके काम करता हाता त्यारे एमना उपरी अधिकारी रसेल सहेब एमने किट्लिक नवल कथाओ वाँच वाँपी जेमा सर वोल्टर स्कोटनी नवल कथाओ एमने बहुँच अनुकूडावी अने एमने लाग्यू के आप रकारनू कथा नख तो गुजराती साहीत्य माँ पन प्रचलीद छे। सीवाई के लोक साहीत्य नी लोक कथा के लोकवारता हो। तो एक तरफ प्रेम होई अने बीजी तरफ राजकुमारी ने मेलवा माटे राजकुमारोए अथ्वातो जमीनदारोए बतावेनु शावरिया होई। केटली कल्पना होई, केटलोक इतिहास होई अने मध्यम बर्चना वाचकने जेमा मजहा आवे ए प्रकारनु वातावरने नवलकथामा रहतु आतु। नंद शेंकरने लाग्यू के आपरेकारनु कथानक तो गुजराती साहीत्य पासे पण छे अने एमने सौथी छिल्ला हिंदू राजा करण वागेलाना कथानकने नवलकथामा उतारियापवानु नक्की कर्यो। अने परिणामे करण घेलो नामे गुजराती भाष्यामा जेने पहली प्रशिष्ट नवलकथा कहियेचे ए प्रशिष्ट नवलकथानो जन्मा थायो। पाटण ना छिल्ला हिंदू राजा करण वागेलाने केंद्रमा राखीने लखायेली आ नवलकथामा सोल प्रक्रण छे। करण वागेला पुताना मंत्री माधुनी रुपाली पत्नी रुप सुन्द्रीने जोईने एना प्रेम्मा पड़े छे। लेखक करण ने मुडे लखावे छे के वास्तों मा तो विधाता आये इने मारे माटे घड़ी आशे। पणे नी बूल थे गई औने इने माधुमंत्रीना घरमा मुकी देदी। हवे विधातानी आ भुल मारे स्विकारवी जोई ये। ए समयनू आखुजे राजकीय मानस के राजापुताने इश्वर नो परियाई गणे ए तमने आ करण वागेलाना वाक्यमा जोवा मुडे। सिद्धी रिते तो एने प्राप्त करी शकायम न थी। एले करण माधव मंत्री ने परदेश मुकलवानो आखो कार्सो रचे शे अने पाछेव थी रूपसुंद्री ने मिलववा माटे इना घर पर आक्रमण करे शे। माधवनो नानो भाई केशव रूपसुंद्री ने बचाववा जता घयल थाई शे अने मृत्यू पामे शे अने रूपसुंद्री शे ए आखरे करण ना राजमेल मां पहुची जाई शे। केशव ना मृत्यू थाया पछी एनी पत्नी गुण सुन्द्री सती थवानो निर्धार करे शे। के जो आमनी दिकरी सती थई। तरत जेने बिजो विचारे आवेशे के पड़ना ये सती न थाई तो वधारे सारो। काण के अमे जहरे घर्डा थाई और दिकरो वो अमने न राखे त्यार आवी एक विध्वा दिकरी होई तो ये अमारी हात लाकडी बनीने उभीरे। फरी पाशो मनमा विचार आवेशे के ना न दिकरी सती थाई तो बहुँ सारो। अने जे दिकरी ये कदाच मनमा सती थवानों विचार नहीं करे होई एनी माता एने सती थवा माटे प्रेरे शे। एउँ कहे शे के बेटा तू सती थवानों विचार नहीं करती हाँ लोको तो एउँ कहे शे के तू सती थवानी शे अने गोणसुंद्री ना मनमा सती थवानी कल्पना पन नहीं होई पन माता ना प्रेराई ने ए सती बनवा माटे तैयार थाई शे। आ अखी जे घटना छे ए घटना कदाच इतियास मां क्यारी नोंधा ही नहीं होई परन्तु नंद शंकर नवल कथा लगता लगता पोताना समाजनी जे मरियादाओ हती ए चिंदवा मागता हता एटले इमने आ घटना ने नवल कथा नी अंदर कोई किलते गोठवी आपी छे ए स्त्री जारे सती थवा माटे निकड़े छे औने सती थथा था था शाप आपे छे ए नवल कथानू एक चालक बाल छे एक करण ने उँ कहे छे के आजे ते मारी जिन्दगी छिनवी ली दी छे पण एक समय यो आऊ शे के तारा घर्री वह दिकरियो छे एक बगदादना बज जहर नी अंदर वह जा शे औने नवल कथाना अंतमा पड़े जोईये छे के सतीना शब्दों छे एक शब्दों साचा पड़े छे करण वागे लाए पुताने गमती स्त्रीतों मेलवी ली दी परंतु ए जाने शे के एनो जे अंज्याम शे एनो जे अंत हशे एक अदाच बहुँ सारों नहीं होई अने एउज बने शे माधव परदेश्ती पाछो आवे शे अने एने खबर पड़े शे के पुतानी पत्नी हवे करंड राजाना महलमा बैठी शे राजानी साथे सिद्धो तो लड़ी शकेम नथी अने एटले दिल्ली ना बादशाने आमंत्रणा पए शे कि तमें पाटण उपर आक्रमण करों आने मारू जे वेर शे ए वेर लेवामा मने मदद करों अखीज नवल कथामा इतियासनी जे गटना शे गटनानी साथे नंद शंकर महेता कल्पनाना रंग पुर्ता जाई शे एमने पाटण नी अंदर जारे दिल्ली ना सेंजेनु आक्रमण थाई शे त्यारे पाटण नी अंदर बोज मुटी आग लागी एवु एमने चित्रा आप्यों छा वास्तों मा नंद शंकर जारे नाना हता त्यारे सुरत मा लागेली आग एना ए साक्षी बनेया हता एले पोते जोएली आग एमने पाटण मा लागेली आगना वर्णन रुपे मुखी आपी छे पोतानी आसपासनों समाज ततकालीन रित्रीवाजो एनी रित्रीवाजोंने कारणे उभी थती समस्याओ ए बद्धानू आलेखन एमने आ नवलकथा नियंदर कर्यों छे प्रस्ताओना माज एमने लख्यू छे के मगरूबीनों मार अने धर्म अने सत्यनों जय एज आ नवलकथा लखवा पाचलनों आशेई छे नवलकथा ना जे पात्रों छे ए पात्रों मुटे भागे काल्पनिक होवा छता नंद शेंकरनी जे कथन शेहली छे ए कथन शेहली ने काल्पने जाने जीवनत बनता होई एवू लागे छे बे जुदा-जुदा धर्मना सैन्यों बे जुदा-जुदा धर्मना राजाओ अने ए बन्नेनी जुदी-जुदी लाक्षणिक ताओ ए नोंधवामा पन नंद शंकर छे एमने सफ़ता मोलगी छे बात भले इतियासनी करवी होय पण इतियासनी साथे ए स्त्रीवर्णी समस्य आने स्त्रीवर्टनी पेडा छे ए पण मुखता जाई शे पाटन मा हरी गयलो करण छेले जंगल मा जहीने वसे शे एनी बे दिकरियो एनी साथे शे एनी पतनी एनू अपरण थाऊ शे अने सोथी छेले खवर पड़े शे के ए पण बादशाना जनान खाना मा पहुची गई श मोटी दिकरी कनक वतीनू तो मृत्यू थाई शे पण नानकडी दिकरी देवल देवी जे राजाने बहुच प्रीय हती अने एनू एने शंकरदान साथे लगन करवानू नक्की कर्यू हतू पण एनू पण अपरण थाई जाई शे अने ए पण बादशाना जे सेनापती शे सेनापती ना जनान खानामा पहुची जाई शे शोथी छेले एकलो अटूलो पड़ेलो करण वागेलो जेने कोईज ओडखतू न थी अने एक अजहान्या सैनिक तरीकेश मृत्यू पामे शे लेखक ने बतामू ए शे कि जे कर्म कर्यू शे एक कर्मनू परेडाम अहियाने इयाज आपने भुगववानों छे अने एटले ज एक वखतनो पाटनो राजवी एउ केवातू अतू क्याकी दर्ती जेना पगमा नमे छे एनू जारे मृत्यों थाई शे त्यारे एने ओलखवा वाडू पन कोई न थी एक अजहान्या सैनिक तरीके एनू जे शब छे संसकार करवामा आवे शे तो नवलकथानी अंदर एक तरफ थी नंदशंकर महता गुझरातना इतियासने लई आवे शे, बीजी तरफ थी बोल्टर सकोटनी नवलकथा थी प्रेराई ने एमने इतियासनी साथे काल्पनिक प्रणई कथाओ जोडी शे, त्रीजी तरफ थी स सती थवानी आखी घटना चे ए मुखी आपी ने एमने एक करून रसनू पण आलेखन करियो छे अने सामाजीक नबढाईयो छे ए सामाजीक नबढाईयो पण एमने चिंदी आपी छे आजे कदाज आ नबलकथा आपने माची है तो रसक्षती थवानो आपनने भाई रहे एवू पंड लागे के ना वर्णनो अतिशयोक्ती भरेला चे युद्धनू जे वर्णन चे ए युद्धना वर्णन माँ पण किटलाग प्रश्णो थवानी शक्यता उभी रहे चे पड़ नंद शंकर मैता है जारे आ नबलकथा लखी त्यार एमनी पासे गुजराती भाष्णा मा लखायली नबलकथा नो कोईच आदर्श नो तो बीजू गुजराती गध्य हजी विकस्तू आउतू हतू कारण के नर्मद ना निबंदो के दलपत्राम ना खिटलाक निबंदो अथवा तो मैपत्रामे जे लखेलू सासू ओवनी लड़ाई जेऊं लंबू कथानक धरावतू एक कथा स्वरूप ए सीवाई नबलकथा तो आपणी पासे हतिक ने एले नंद शंकर मैताई नबलकथानो स्वरूप उभू करवानू हतू विकसाववानू हतू एले गुजराती रूप आपवानू हतू अने इनी साथे गुजरातना इतिहास ने एमने कथा रूपे मुखी आपवानू हतू ए द्रस्ट्री थी आपने जेरा नबलकथाने जो कर दो